नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों हर मा के कृष्ण पक्षकी चतुर्दशी तिथी के दिन मासिक शिवरात्री वरत रखा जाता है ये शिव और माता पार्वती को समर्पित है शिव जी की प्रिये रात्री यानि की माँ शिवरात्री के दिन देवी पार्वती और भोले नात का विवा हुआ था साथी इस दिन पहली बार शिवलिंग में शिव प्रकट हुए थे यही वज़ा है कि मासिक शिवरात्री का वरत रखने वालों पर महादेव की वीशेश कृपा बरस्ती है विवाहिक जीवन में सोखाता है और अच्छा वर मिलता है आईए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि दिसंबर 2023 में मार्गशीश मा की मासिक शिवरात्री वरत की डेट क्या है और क्या है शुमुरत तो चलिए जानते हैं नमबर एक मार्गशीश मा शिवरात्री 2023 तिथी दोस्तो 11 दिसंबर 2023 को मार्गशीश मास शिवरातरी का वरत रखा जाएगा इस दिन सोमवार होने से इस वरत का महत्व दो गुना हो गया है क्योंकि चतुरदशी तिथी और सोमवार दोनों ही शिव को प्रिये हैं ऐसे में वरती पर भोलेनात महरभान रहेंगे दोस्तो पंचांग के अनुसार मार्गशीश मा के क्रिश्न पक्ष की चतुरदशी तिथी 11 दिसंबर 2023 को सुबा 7 बचकर 10 मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 12 दिसंबर 2023 को सुबा 6 बचकर 24 मिनट पर इसका समापन होगा शिव पूजन का समय 11 दिसंबर 2023 रात 11 बचकर 47 मिनट से शुरू होकर 12 दिसंबर 2023 को सुबा 12 बचकर 41 मिनट पर समाप्त होगा अब दी 55 मिनट की है नमबर 3 मार्गशीश मासिक शिवरातरी वरत महत्व दोस्तो शिव पुराण के अनुसार मासिक शिवरातरी बचवान शिव की बक्ती के लिए सबसे प्रभाफशाली वरत समझा दाता है जिन लोगों को संतान सुक नहीं मिलता उन्हें मासिक शिवरातरी वरत के दिन शिवलिंग का रुद्रा विशेक करना चाहिए मानता है कि इस दिन रातरी काल में शिवलिंग में भोले नाथ का वास होता है उनके पूजन अर्चना से सारी मनोकामनाय पूण होती है इस दिन वृत रखने से सक्रातमक उर्जा में अबधी होती है मन शांत होता है और वेक्ति निरोग रहता है साती क्रोध, अभीमान और लोब से भी मुक्ति मिल जाती है तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शियर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूले फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार